नमस्कार, मैं हूँ सच्चेदानद वसिष्ठ और सज्जनो वह हर कोई प्रानी, यहनी हर कोई मनुस्य, चाहे वो गरीब है, अमीर है, मध्यमबर्गी है, हर कोई यह चाहता है कि मेरा आने वाला समय कैसा होगा, दिन कैसे होंगे मैने कैसे होंगे वर्स कैसे होंगे अब जिसने इस मैने के अंदर कोई एक्जाम दिया के तो वो इसी मैने के अंदर उसका परिणाम चाहता है और उसका परिणाम कैसा होगा तो हर कोई आने वाले समय की जानकारी चाहता है यह मैना उसके लिए कैसा होगा तो यह मैई का मैना है 2022 का पूरे वर्स का भी दिया हर मैने का भी हमने दिया और अब हम मैई के मैने के लिए और धनु रासी वालों के लिए रासी फल दे रहे हैं वीडियो प्रारंब होने से पहले आप कृपया हमारे इस स्रीवसिस्ट चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकेन को दबाएं जिसके कारण की जोतिस से सम्मंदित, वास्तु से सम्मंदित, धर्म गरंतों से सम्मंदित आपको जानकारिया प्राप्त हो सकें आप उसको अपने जीवन के अंदर उतार सकें और जीवन में उन्नती कर सकें तो आईए चलते हैं धनुरासी वालों के लिए माई का मेना अब इस धनुरासी के इस समय पर तरतिये इस्थान के अंदर शनी बैठे हुए के और सनी जो तरतिय इस्थान के अंदर बैठता के तो तरतिय इस्थान पराक्रम का होता के साहस का होता के, हिम्मत का होता के, और भाईयों का होता के, और मित्रों का होता के तो यहाँ पर बैठ करके सनी इन सभी इस्थानों के अंदर अच्छा फल देने वाले के आपको विजयी बनाने वाले कें किसी भी प्रकार काई विजय चाए वो कोड से सम्मंदित है चाए वो चुनाओं से सम्मंदित है चाए वो समाज से सम्मंदित है उस समय पर विजय आपको प्राप्त होगी मित्रों का मेल भाईयों का मेल उनसे लाव ये जो है शनी आपको देने वाले हैं लेकिन यहाँ पर बैठे हुए शनी तरतीय दृस्टी से पंचम स्थान को देख रहे हैं पंचम स्थान में नीच दृस्टी इनकी जा रही है और पंचम स्थान संतान का होता है संतान से कोई न कोई विवाद या संतान के स्वास्थ में गिरावट ये शनी इस महिने के अंदर दे सकते हैं शनी यहाँ पर बैट करके और भागे स्थान के अंदर भी देख रहे हैं जिसके अंदर भी उतार चड़ाव ये जोगें दे सकते हैं यहां पर बैटकर के शनी 12 इस्थान के अंदर भी इनकी दृष्टिक है तो 12 इस्थान खर्चों का होता है उसको नश्ट करते हैं यानि खर्चों को बचाएंगे लेकिन ब्रियस्पती अब आपके चतुर्थ स्थान के अंदर बैठे हुए गए और चोथा ब्रियस्पती यस को देने वाला प्रतिष्ठा को देने वाला भूमी भवन वाहन का लाब देने वाला माता से सुक देने वाला माता को स्वास्त जो है लाब देने वाला ये ब्रियस्पती आपका रहेगा ये ब्रियस्पती यहां से बैट करके और ब्रियस्पती तो जहां भी बैटते हैं वहां भी सुब हैं और जहां इनकी दृस्टी जाती हैं वहां भी सुब फल ही प्रदान करते हैं राज्यकारी के लिए भी यह आपके लिए अच्छा फल देने वाले हैं सुब कारियों के अंदर यह खर्चा करवाने वाले हैं कोई प्रोपर्टी खरीदवा सकते हैं वाहन कुछ खरीदवा सकते हैं खर्चे भी यह करवाएंगे लेकिन अच्छे काम हों के अंदर एसे डिटी से संबंदित, गैस से संबंदित, कोई जो है प्रोब्लम आपको हो सकती है, और ये राहू यहां से बैठ करके और लगन के उपर इनकी दृस्टी जा रही है, थोड़ा सा इस महिने के अंदर आवेश आपको ज्यादा रहेगा, शांती बनाए रखें, और शांती क तारीक है, यानि एक मई आपके लिए अच्छी रहेगी, दो, तीन, चार इस समय पर आप ये समझ लो मौन धारन कर लो, किसी भी प्रकार की कोई वानी आपकी ऐसी निकल सकती गया है, देखिए तीर का घाओ, तलवार का घाओ भर सकता है, लेकिन वानी का घाओ जो है कभी भी नहीं बरता है, वो हमेशा तरो ताजा होता रहता है, इसलिए कोई वानी के द्वारा ऐसा शब्द, वाक बान, कोई आपके मुझ से ऐसा ना निकल जाए, जिसके कारण से कहीं से कोई सत्रता उत्पन हो जाए, पांच और शे तारीक, वावा, क्या बात बताएं, बहुत तारीक, ये आपके लिए स्वास्त में गिरावट पैदा कर सकती है, इस समय पर एक तो यात्रा ना करें, और एक अपने स्वास्त का पूरा पूरा जो कहें ध्यान दें, जलका भी भेह रह सकता है, और अब 10 और 11 तारीक, 12 और 13 तारीक, 14 और 15 तारीक, लगातार 6 दिन, यात जिकारे के लिए, पिता के लिए, पिता के संबंधों के लिए, पिता से लाब के लिए, और चारों तरफ से लाब ही लाब का समय, ये 6 दिन का आपका गुजरेगा, और ये मैंने आपको बता दिया है, 15 तारीक तक 16 और 17 तारीक, इसको जड़ा पचा के रखें, इसमें कोई भी खर्चा ना करें और खर्चा जो आवश्यक है वो तो करना ही करना पड़ेगा लेकिन कहीं पर investment ना करें किसी गो उधार ना दें इस समय का दीया हुआ पैसा investment डूब सकती है विवाद में पड़ सकती है इसलिए इस समय पर अपने हाथ को रोक करके आप चलें और 18-19 तारीक, 20-20 तारीक और 22-24 तारीक ये 7 दिन हासी, खुशी के माहूल की है, तन में प्रसंदता, मन में प्रसंदता, धन का आगम कुटुम्ब के अंदर उत्सव, कुटुम्ब में उल्लास, कुटुम्ब में प्रेम, प्यार, और मित्रों से और भाईयों से भी सहयोग की प्राप्ति आपको इन 7 दिनों के अंदर मिलने वाली है, और इन 7 दिनों के पश्यात, अब मैं और आगे अगर चलूं, तो यहाँ पर 25-26 तारीक, ये 25-26 तारीक थोड़ी सी उद्विर्ग निताकिक है, लेकिन इसमें कोई ऐसा कारी तो जरू इन्वित रहेगा, भैसे युक्त रहेगा, अकारण भैके जो हैं, मन के अंदर आशंकाएं होंगी, तो उससे थोड़ा सा उद्विर्ग निता को अपने कंट्रोल में रखें, बस में रखें, 27 और 28 तारीक, ये भी आपके लिए बढ़िया है, विद्यार्थियों के लिए बढ़िया है, और आपके पुत्र से लाव हो सकता है, पुत्र को लाव हो सकता है, और पुत्र को जो है, इस समय पर सपलताओं की प्राप्ती हो सकती है, लेकिन 29, 30 और 31 तारीक, ये आपके लिए सावधानियों की है, वही वाली बात है, कि इसके अंदर वानी के द्वारा को कोई विवाद उत्पन हो जाए, किसी से जगणा उत्पन हो जाए, कोई कोर्ट केस हो जाए, कोई कानूनी उल्जने पैदा हो जाए, तो इनको आप शान्ती से गुजारिए, तो उसके अलावा आपका पूरा मेना शान्ती पूर्ण और लाब पूर्ण रहेगा, अब एक निवेदन मेरा यह है, ये क्रपया विशेश करके द्यान दे, जब भी फोन करना हो, तो सुबह 10 वजे से लेकर के साइंकाल 6 वजे के बिटेल है, जनम की तारीक है, महिना है, सन है, समय है और जनमस्थान है, इसके बगएर जनकारियां नहीं मिलती है, रासी के ऊपर केवल अगर चले, तो करोणों करोणों आदमियों की एक रासी होती है, और उनके अंदर सब को एक जैसा फल नहीं मिल पाता है, इसलिए अप अपनी संकाई रख सकते हैं, अपनी समस्याए रख सकते हैं, उसका समाधान आप पा सकते हैं, हम कामना करते हैं, इस वर्चे प्रार्टना करते हैं, कि ये मही का मैना आपके लिए सुखद और लाददाई रहे, नमस्कार दैवग्य सचिदानन्द वशिष्ट जी से, जोतिश, वास्तु, तंत्र मंत्र से संबंधित जानकारी है तू, हमारे यूटूब चैनल शुरी वशिष्ट को सब्सक्राइब, लाइक और शेर करें, लेटेस्ट अपडेट के लिए बिल का बटन जरूर दबाएं हमारे यहां वैदिक ब्रह्मनों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाट, कर्मकांड, संगीत में विभा, ग्रीक लेश, काल सर्प दोश, व्यापार में रुकावट, वा नव ग्रहों की पूजा आदिक कराई जाती है हमारे संपर्क सूत्र हैं हमारी वैब साइट है